हेलो दोस्तों, मेरे YouTube channel Pooja kitchen star में आप सभी का स्वागत है। नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मैं लेके आई हूँ आप लोग के लिए बची हुई रोटियों की रेसिपी। चले बनाना स्टार्ट कर ले लिया है।
देखिए मैंने
सुबह की रोटी है बची हुई। गैस की तरफ़ गैस पतावा हमारा एकदम गर्म है, उस पर मैंने इस तरीके से रोटी रख लिया है और इसे अच्छी तरीके से मैं सेकूँगी कि ये रोटी टाइट हो जाए। तो देखिए इस तरीके से उलटते पलटते मैं इस रोटी को सेक लूँगी और इसी से मैं आज बनाऊँगी। आज की ये रेसिपी बहुत ही अच्छी और स्वादिष्ट बनने वाली है। और देखिए इसी तरीके से सारी रोटियाँ मैंने सेक के कर ली हैं तैयार। रोटियाँ पापड़ जैसे हो जाएँगी और इस तरीके से मैंने तोड़ के कर ली हैं तैयार। अब इन सारी रोटियों को मैं डाल लूँगी मिक्सर जार में और डालने के बाद इसको मैं करूँगी ग्राइंड। देखिए मैंने इस तरीके से सारा डाल लिया है, अब मैं इसको ग्राइंड करूँगी और देखिए हो गया हमारा ग्राइंड इस तरीके से। अब मैंने ले लिया है एक बाउल और उसमें रोटी का पाउडर बनाया था वो डाल लिया है, दो कद्दूकस किए हुए उबले हुए आलू डाल लिए हैं और थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ पत्ता गोभी डाल लिया है और एक प्याज का, एक बारीक प्याज कटा हुआ डाल लिया है और थोड़ा सा डालूँगी लहसुन की कलियाँ कटी हुई। दो चम्मच मैं डालूँगी अरारोट और इसके बाद मैं डालूँगी थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक और इसमें डालना है थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और डालूँगी एक चम्मच वाइंगर और एक चम्मच डालूँगी मैं सोया सॉस और ये सब सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी इस तरीके से। इसमें ऑयल वगैरह कुछ नहीं डालना है, इस तरीके से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च कटी हुई डाल सकते हैं, धनिया पत्ती डाल सकते हैं। इसी तरीके से मिक्स करते हुए हमें बहुत अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। देखिए मैं इस तरीके से मिक्स कर ले रही हूँ और देखिए कितना अच्छा हमारा बन के तैयार हुआ है और एकदम गीला भी नहीं है और एकदम टाइट भी नहीं है, एकदम इस तरीके से आप लोग इस तरीके से तैयार कर लीजिएगा। अब मैंने हाथ साफ करके थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और इस तरीके से नींबू साइज़ का लेके अब मैं एक छोटा सा बॉल तैयार करूँगी और इसी तरीके से मैं सारे बॉल तैयार करके और रेडी कर लूँगी। और देखिए कितने अच्छे से बन जा रहा है, बिल्कुल भी हाथ में चिपक भी नहीं रहा। देखिए हमारे सारे बॉल रेडी हैं। अब चलते हैं, मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है, उसमें ऑयल डाल लिया है।
गैस पे हम गैस की
ऑयल हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से मैं बॉल डाल लूँगी और बॉल डालने के बाद मैं इसे लो फ्लेम पर फ्राई करूँगी अच्छे तरीके से, जो अंदर से कच्चा ना रह जाए। उलटते पलटते मैं इसे फ्राई कर लूँगी। और प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो को स्किप मत करिएगा, एंड तक देखिएगा। और देखिए हमारा अच्छे तरीके से देखिए फ्राई हो चुका है। अब मैं इस सारे बॉल को निकाल लूँगी और देखिए इस तरीके से मैंने निकाल लिया है। देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं और बहुत ही अच्छा ये बन के तैयार होता है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए मैंने निकाल लिया है। अब मैं और भी सारी बॉल में इसी तरीके से कर लूँगी तैयार। सारे बॉल तैयार हैं। आप इस तरीके से सॉस के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हैं।
तरफ़ मैंने पैन चलते हैं।
अब चढ़ा लिया है, उस पर मैं डाल ली हूँ ऑयल। ऑयल डालने के बाद मैं आधा चम्मच डालूँगी जीरा। जीरा डालने के बाद मैं कुछ लहसुन की कलियाँ कटी हुई डालूँगी और देखिए मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी प्याज कटा हुआ। देखिए मैंने दो प्याज कट करके रख लिया था, इसको डाल दिया है। अब देखिए इसी तरीके से मैं थोड़ा सा बस सॉफ्ट होने तक इसे मैं बस पकाऊँगी। और देखिए इस तरीके से देखिए हो गया है सॉफ्ट दो तीन मिनट बाद। और इसमें अब मैं ऐड करूँगी एक कटोरी पत्ता गोभी और इसे दो तीन मिनट तक मैं पकाऊँगी जो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और आप इसमें शिमला मिर्च और मटर भी ऐड कर सकते हैं। और अब मैंने ऐड कर लिया है दो चम्मच टमाटो सॉस। दो चम्मच मैं ऐड करूँगी चिली सॉस। आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और इसे ऐड करने के बाद मैं एक चम्मच डाली हूँ वाइंगर, एक चम्मच डाली हूँ मैं सोया सॉस। और इसे सब चीज़ों को डालने के बाद मैं अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ और अच्छी तरीके से हो जाएँगे सॉफ्ट और भी। और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। अब मैं इसमें ऐड करूँगी स्वाद अनुसार नमक। इसे ऐड करने के बाद अच्छे तरीके से मिला लूँगी और दो चम्मच मैंने अरारोट का घोल बना के तैयार कर रखा है, इसको भी डाल के अच्छे तरीके से मिला लूँगी और इसमें थोड़ा सा मैं पानी डाल दूँगी जो अच्छे से इसकी ग्रेवी तैयार हो। और देखिए मैंने डाल लिया है थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं डालना है कि गाढ़ी रहनी चाहिए ग्रेवी इसकी। और देखिए इस तरीके से हो गई तैयार। अब मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ काली मिर्च पाउडर और इसे डालने के बाद अब मैं डालूँगी इसमें बॉल। और देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। और देखिए इस तरीके से मैं बॉल डाल ले रही हूँ। और बॉल डालने के बाद इसे दो मिनट में ऐसे ही छोड़ दूँगी और छोड़ने के बाद इसे कर दूँगी गैस ऑफ़ और ये बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। और देखिए हमारी रोटी मंचूरियन तैयार है सर्व करने के लिए। अब मैं इसे दो मिनट ठंडा होने के लिए कर लिया है और कितना अच्छा लग रहा है हमारा रोटी मंचूरियन। आप आज के बाद कभी रोटी फेंकेंगे नहीं। बच्चे तो बहुत ही चाव से खाएँगे और बड़े भी इसे छोड़ेंगे नहीं। कैसी लगी रोटी मंचूरियन? और प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। प्लीज़ वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा।